मेरा नाम किज़ा है और मेरी उमर 21 साल है जब मैं बहुत छोटी थी मेरे माबाप इस दुनिया से रुखसत हो गए मैं इक रोती ही थी मेरे चच्चा ने मेरी परवरेश्टा जिम्मा लिया पहले पहले तो मेरा बहुत ख्याल रखते मेरी हार जरूरत पूरी करते फिर आहिस्ता आहिस्ता उनका प्यार मेरे लिए कम हो गया फिर मैं उनके लिए बोज बन गई मेरा स्कूल छुड़ा के मुझसे चच्ची सारा दिन काम लेती और उनके बच्चे स्कूल जाते मैं पहले तो बहुत रोती फिर सबर आ गया मैंने रोना दोना छोड़ दिया और गर के काम करती सारा दिन सबने मुझे नौकरानी समय लिया मैं तो उन्हें मुफ्त की नौकरानी मिल गई थी फिर एक दिन मुझे पता चला चच्चा मेरी शादी कर रहे हैं मैं हेरान हो गई चच्चा मेरी शादी क्यों करना चाहते हैं और मेरी शादी से इतना खुश क्यों हैं मैं ते उनकी मुफ्त की नौकरानी हूँ उन्हें मेरी शादी करके क्या मिलेगा फिर मैं खामोश हो गई मेरा ख्यार था शादी के बाद मेरी इस यहन्नम से जान छूट जाएगी शादी वाले दिन जब मेरा शोहर कमरे में दाखिल हुआ तो नशे में छूट था मैं उससे देखकर डर गई और खुद में सिमट गई जटका तो मुझे तब लगा चब उसने मेरे बालों से पकड़ लिया और मुझे मारने लगा और मैं रोती हुई अपना गुनाह सोचने लगी मुझे किसकी सजा मिल रही है चच्चा के गर लातूं से वार करके मुझे जखमी किया जाता जहनी तोर पर मुझे मारा जाता पर यहां तो मुझे जिसमानी तोर पर भी इजियत दी जाने लगी मैं खामोश हो जाती और सोचने लगती आखिर चच्चा ने मेरी शादी शक्स से क्यूं की है मैं अपने शोर के कपड़े इस दिका रही थी जब इचानक दर्वाजा खोल कर कमरे में आए और मुझे बालू से पकड़ कर मेरे हाथ पे इस्तरी रख दी और मैं दर्द से बुलबला उठी मेरी आंखों से आंसू गिनने लगे और गुसे में बोले ये रोने वाला ड्रामा मेरे सामने मत किया करो मैं तुम जैसी आउर्टों को अच्छी तरा जानता हूँ मैं हिरान हो गई वो मुझे आउर्ट कह रहा था और उसके कहने का मतलब मैं ना समझ सकी वो कैसी आउर्ट मुझे समझ रहा है मैं अभी अपने पर हुए जुलम के बारे में पूछने ही लगी थी वो गुशे में वहां से चला गया मेरे हाथ पर जलन होने लगी मैं उससे कुछ पूछने लगती मेरी हिम्मद जवाब दे जाती शादी को कई साल गुजरने के बाद भी मैंने उस शक्स के लबू पर मुस्काहट ना देखी मुझे हैरत होती ये शक्स ऐसा क्यूं है उसे लड़कियों से इतनी नफरत क्यूं है पर मैं कभी पूछ ही न सकी जब भी आता मार पिटाई करके ना जाने कहां चला जाता और मैं अपनी किसमत को बैठ के रोती रहती मैं रात के वकट गार्डन में बैठी हुई थी कि चानक आकर मुझे पर चलाने लगा यहां क्यूं बैठी हो रात के वकट इस वकट किसका इंतजार कर रही हो मैं तुम जैसी औरतों को अच्छी तरह जानता हूँ और तुम आज गली में क्यूं गई थी तुम जैसी औरतों के बड़ी तेज होती हैं लड़कों का अपनी अदाई दिखा कर फंसा लेती हैं मुझे उसकी बाते सुनकर गुसा आने लगा इस शक्स में औरतों के बारे में इतनी गल्ट फहमिया क्यूं पाल रखी थी हर वक्त औरत की बुराई हर वक्त मुझे बुरा बला कहता और मैं उसे देखती रह जाती गले में आंसू का फंदा अटका हुआ होता वो मुझे बाजू से पकड़ के अंदर ले आया और मुझे बैट पर फैंका और बुरी तरा मारने लगा मेरे तो आंसू भी खुशक हो गए रो रो कर वो वहीं आराम से सो गया और मैं अपने जख्मों पर मरहम लगाने लगी इस शक्स को बहुत सकून मिलता मुझे मार कर और मैं ये ही सोचती क्यों इतनी नफरत करता है ये शक्स पूरी रात यूँ ही जागते जागते गुजर गई नीन तो कुसू दूर थी सुबा ही सुबा तबियत खराब हो गई मुझे लगा रात जागने की वज़ा से खराब है मैं मामूल के मताबिक काम लगी रही रात के वकट मेरा शोहर गर आया और मैंने उसके आगे खाना रख दिया वो गुस्से में बोला ये जब भी मैं गर आता हूँ मेरे सामने खाना रख देती हो और कोई काम नहीं है मैं कोई गर बे खाने आता हूँ वो गुस्से में बोला मैंने पहली दफा उनके सवाल का जवाब दिया खाने के इलावा मारने भी आते हैं पर मेरे ख्याल में नहीं था इस शक्स को मेरी बात पर इतना घुस्सा आएगा उसने खाने वाली ट्रेस हैन के दर्मियान में फैंक दी मैं हका बका उसे देखने लगी वो शक्स अब मेरा हाल बिगारने वाला मेरा सर चक्राया और मैं जमी बोस हो गई उसके बाद जब मेरी आँख खुली में कमरे में मौजूद थी डाक्टर मेरे शोहर को कोई हदाय दे रही थी उनका बहुत ज्यादा ख्याल रखना इस हालत में उनके लिए कोई भी टेंशन ठीक नहीं है मैं सवालिया नजरू से अपने शोहर को देखने लगी पर डाक्टर ने जो अगली बात की मुझे सारी सुर्तेहाल समझा गई डाक्टर कह रही थी कि अगर कोई टेंशन दी तो उनके साथ साथ उनके बच्चे की जान को भी खत्रा होगा डाक्टर की बात सुनकर मेरे लबू पर मुस्क्राहट आ गई और मैं अपने शोहर को देखने लगी मैंने पहली दफ़ा उसके चहरे पर गुस्सा ना देखा मगर गुस्सा नहीं था तो मुस्क्राहट भी नहीं थी बस वो खामोशी से डाक्टर की बाते सुन रहा था थोड़ी देर बार डाक्टर चली गई तो वो भी बाहर चला गया और मुझसे कोई बात ना की मेरी मुस्कराहट एकदम सिमट गई और मैं बिलावजा अपने हाथ देखने लगी मेरे हाथों की लकीरों में शायद कोई खुशी की लकीर ही नहीं थी मैंने अपने गिरने वाले आंसु साथ किये और सोचने लगी चच्चा के गर में और इस गर में कुछ ज्यादा फरक नहीं था शादी क्यों की जो शक्स और अधजा से इतनी नफरत करता है और इतनी नव्रत क्यूं करता है मैं पूछती भी तो किसे मैं तो किसी को जानती तक नहीं थी कौन मुझे बताथा इस शक्स के बारे में ये तो तनहा है ना उसकी कोई मा ना बाप ना बहन ना बाई सिरफ एक ये जालिम शखस पर मैं खुश थी कोई तो था मेरा चाहे जैसा भी हो मैं अपनी सोचों में गुम ना जाने का बनीन की बादियों में चली गई सुबा जब आँख खुली तो मेरा शोहर गर पर मौजूद नहीं था मैं उठी और फ्रेश हुई अभी मैंने नाश्ता करना ही था कि हमसाई आ गई मुझे हेरांगी हुई पहली रफ़ा कोई औरत मेरे गर आई थी उसने मुझे बताया मैं साथ वाले गर में रहती हूँ फिर अजीब सी बात कह गई बहन अपने शोहर को अपने काबू में रखो मैं हेरांगी से उसे जाता हुआ देखने लगी मेरे शोहर ने क्या कर दिया है जो मैं उसे काबू में रखो जिनकी गुजनने लगी मेरे शोहर ने मुझे हाथ उठाना चोड़ दिया था वो खुद भी गुंसम सा रहता पर ये मेरी हिरांगी ज्यादा दिन ना टिकी और अगले दिन ही मुझे थपड़ पड़ गया पर मैं कर भी क्या सकती थी बिलावजा इस शक्स का गुस्सा और बिलावजा मुझे सदील करना शायद इस शक्स को मश्कला था इस शक्स के साथ इतने साल बिताने के बाद भी उसे समझ ना सकी वो क्या है मैं रात के वकत गार्डन में टहल रही थी अभी तक मेरे सर्ताजी गड़ नहीं पहुँचे थे मुझे नीद आने लगी मैं कमरे में चली गई पैर मैं उनकी आने से पहले तक सो भी नहीं सकती थी वैसे ही बैठ कर अपनी जिन्गी के बारे में सोचने लगी मुझे तो याद भी ना आया कि कब मैं खुलकर मुस्कराई थी इचानक से दर्वाजा खुला मुझे लगा मेरे शोहर आ गए है मैं बाँ मुशकल बैठ से उठी मगर सामने किसी अंजान शक्स को देखर मेरे रॉंक्टे खड़े हो गए और मैंने डर के मारे सारी लाइट सौन कर दी वो पहले तो मुझे गुस्से में देखता रहा उसकी आंखे लाल सुर्ख थी इचानक उसका गुस्सा गाइब होने लगा वो पीछे कदम करता कमरे से बाहर निकला मैं भी उसके पीछे गई वो वहाँ बिना रुके ही चला गया इस दोरान मेरा शोहर मेरी तरफ आया और उससे पहले कि मैं कुछ पूछती वो मुझे से पूछना लगा ये कौन था उसके चला कर पूछने पर मुझे अपनी जान जाती हुई महसूस हुई मैंने नफी में सरहला कर कहा और खुद ही बोलता गया तुम जैसी लड़कियों के ना जाने कितने यार होते हैं और ना जाने किस किस से चक्कर चलाया होगा तुमने उसने मुझे बाजू से पकड़ कर गर से बाहर निकाल दिया और गुसे में कहा इस गर के द्रवाजे हमेशा के लिए तुम्हारे लिए बंद हैं, जहां मर्जी जाओ, बलके कहां जाओगी, अपने उश्यार के पास जाओगी, उसने ये कहकर मेरे मुँझे बंद कर दिया, और मैं बेबसी से रोती रही, द्रवाजा खटकटाती रही, पर द्रवाजा ना खुला, औ नहीं मारना चाहती थी, फिर एक रात वो ननी सी जान इस दुनिया में आ गई, मैं उसका और अपना पेट पालने के लिए सारा दिन लोगों के आगे हाथ पहला कर बीक मांगती, लोगों की ठोकरें खाती, मेरा बेटा सारा दिन रोता और मैं उसे देखकर ना जाने किस से गुजरती, मैं रोज जी जी कर मती, मुझे अपनी सांसें बोज लगने लगती, मैं अपने बेटे को सीने से लगाए सड़कों पर फिरती, और इस शक्स को बाद दुआएं देती, ना जाने वो कौन था और क्यों मुझे इस तरह बरबाद कर गया था, मुझे अपना शो से लगाए बारिश से बचाने की कोशिश कर रही थी, मेरे बेटे को बुखार होने लगा, मैं उसे चूम रही थी, इचानक कोई मेरे सामने आकर बैठ गया, मैंने निगाहें उठा कर सामने बैठे शक्स को नफरत बरी निगाहों से देखा, मेरे तन बदन में आग लग बाद में मुझे से जगर लेना तुम्हारे बेटे को बुखार है अगर इसकी जिन्दगी चाहती हो तो उठो यहां से चलो मेरे साथ मैंने अपने रोते बिलगते बेटे को देखा और उसके साथ चल पड़ी वो मुझे अपने गर ले आया वो गर कम और महल स्यादा लग रहा था मैंने हिरांगी से उसकी तरफ देखा और गुस्से में उससे कहा क्यों मुझे बर्बाद कर ये किया क्या बिगारा था मैंने तुम्हारा तुमने मुझे बर्बाद किया है खुशियां तो मेरे पास पहले भी नहीं थी पर तुमने मुझे कहीं का नहीं छोड़ा क्यों ऐसा किया मैंने उसका गरेबान पकड़ा और पूछने लगी मगर वो आराम से वहां से चला गया और थोड़ी देर बाद आकर मुझे कपड़े दिये और कहा कि अपने बेटे के भी बदल दो और अपने भी बदल लो वो ये कहकर रुका नहीं और वहां से चला गया मैंने कपड़े चेंज की और अपने बेटे को सुलाने लगी थोड़ी देर बार वो भीर आया और बोला मेरा नाम का शान है मैंने गुस्से में कहा मैं आपके नाम का क्या करूं आप मेरे साथ आइं और मेरे शोहर को बताएं हमारे दर्मियान ऐसा कुछ नहीं है मैं उसका हाथ पकड़े बाहर की तरफ जाने लगी मगर वो वहीं खड़ा रहा और बोला तुम्हारा शोहर इस दुनिया में नहीं है वो खुदकशी कर चुका है वो इतने आराम से बताने लगा तुम जूट बोल रहे हो मैंने उसके मूँ पर थपड़ सीथ कर दिया वो कुछ ना बोला तुम भी शादी कर लो फिर उसने कहा उसकी बात सुनकर मुझे गुस्सा आ गया तुम कौन होते हो मेरी जिनकी का फैसला करने वाले मुझे क्या करना चाहिए और क्या नहीं तुमने मेरी जिनकी पर बात की है मैं तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगी मैंने जाने उससे कि खड़े-खड़े कितनी बाते सुना दी पर मुझे हिरांगी हुई वो शक्स अपने आंसों चुपाता वहां से चला गया दिन गुजरने लगे वो शक्स मेरे बेटे से बहुत महबत करता उसे खिलाता उसके लिए खिलोने लाता और मैं अपने बेटे को उससे दूर रखती वो मुझे एक ही बात कहता शादी कर लो पर मैं उसकी बात का जवाब न देती मैं अक्सर उसे तनहाई में रोता हुआ भी देखती वो बहुत कम उसकराता तुम अगर किसी और से शादी नहीं करना चाहती तो तुम्हें मुझे से शादी करना होगी मैं ऐसे तुम्हें अपने साथ नहीं रख सकता और अगर तुम कहीं और जाना चाहती हो तो जा सकती हो इस बात सुदने के बाद मेरे जहन में चचचा का गर आया पर मैं उदर जा नहीं सकती थी मैंने उसके साथ शादी करने के लिए हामी पर ली और उसका और मेरा निकाह हो गया मैं अक्सर गुसे में उससे पूछती तुम रात मेरे कमरे में क्यूं आए पर मुझे जवाब में उसकी निगाहों में शर्मिन की नज़र आती वो कोई जवाब ना देता एक दिन मैं इचानक सीडियों से गिर गई उसके बाद वो मेरा बहुत ख्याल रखता पूरी पूरी रात मेरे पास बैठा रहता मेरे बेटे को खिलाता मैंने उससे बेबसी से कहा प्लीज खुदा के लिए मुझे सच बता दो वो निगाहें चुका कर बोला तुम्हारे शोहर को लड़कियों से नफरत थी क्यूंकि उससे किसी लड़की ने दोका दिया और फिर तुम्हारे शोहर ने तुम्हें तुम्हारे चच्चा से खरीदा वो अपना सारा गुस्सा तुम पर निकालता था एक दिन ऐसे ही मेरा उससे छोटी सी आग में जलने लगा मैंने फैसला कर लिया था मैं भी उसकी बीवी को जलील करके माद दूंगा उस रात में तुम्हें मादने के रादे अचे आया था पर तुम्हारी हालत दे कर मुझे अपनी बीवी यादा आ गई और मैं वहाँ से चला गया पर मैं नहीं जानता था वो इतना शक करेगा उसके बाल मुझे कहीं सकून ना मिलता मैं गरीबू की मदद करता फिर अक्सर मैं तुम्हें देखता और सोचता कहीं देखा था फिर मुझे याद आ गया और मालूम करने पर ये ही पता चला तुम्हारा ये हाल मेरी वजा से हुआ है पर मैं नहीं जानता था मैं किस मूझे तुम से माफी मांगू मैं बहुत शर्मिनदा हूँ वो बताते बताते रोने लगा मैंने उसके जुड़े हुए हाथ पकल लिए उससे माफ कर दिया उसके बाद मेरी जिनकी में खुशियां आ गई और मैं अपने रब का शुकर अदा करती इतने गमों के बाद मुझे खुशियां मिली हम खुशी खुशी रहने लगे